Hi mommies and daddies, welcome back to momcom India. जैसे ही हमें पता चलता है कि हम माँ बनने वाले हैं, सडनली हम बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो जाते हैं। हम हर चीज़ के बारे में सोचने लग जाते हैं, क्या खाना है, क्या पीना है, किस तरह से बैठना है, कैसे चलना है। ये सारे सवाल हमारे मन में आने लग जाते हैं, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि हमारी जो नौ महीने की प्रेगनेंसी है वो आराम से निकले, अच्छे से निकले, जिससे कि हम ठीक रहें। हम ठीक रहेंगे तो बेबी ऑटोमेटिकली ठीक रहेगा। और हर मॉम टू बी यही चाहती है कि उसका बेबी बिल्कुल हेल्दी बाहर आए, and that's all that we want. तो इस वीडियो के थ्रू मैं आपकी एक वरी या एक सवाल जो आपके मन में है उसको सॉल्व करने वाली हूँ, क्योंकि मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ पांच ऐसी ड्रिंक्स जो मैं अपनी प्रेगनेंसी में थ्रू आउट नाइन मंथ्स मैंने लिया है। um, ये लेने का रीज़न दो थे। एक, मेरी डॉक्टर जो मुझे सजेस्ट करती थी कि ये मुझे अपने डेली रूटीन में डालना चाहिए, एंड दूसरा मेरी अपनी रिसर्च जिसके बेसिस पे भी मैंने काफ़ी ज़्यादा पढ़ा था कि ये ड्रिंक्स आपकी प्रेगनेंसी को काफ़ी अच्छा स्मूथ रखती हैं और आपको भी बिल्कुल ठीक रखती हैं, जिससे बेबी बिल्कुल ठीक रहता है। तो अगर आप एक्साइटेड हो जानने के लिए कि ये सिंपल सी पांच ड्रिंक्स क्या हैं जो मेरी फेवरेट रही हैं थ्रू आउट प्रेगनेंसी, तो प्लीज़ मेक श्योर आप ये वीडियो पूरा देखो एंड प्लीज़ मेक श्योर आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो, जहाँ पे हम बेबी से रिलेटेड, मॉम से रिलेटेड, प्रेगनेंसी से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोज़ करते रहते हैं, ताकि आप कुछ भी मिस आउट नहीं करो। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मेरी फर्स्ट फेवरेट ड्रिंक जो हमेशा से रही है वो है पानी। तो मैं प्रेगनेंसी से पहले बहुत ज़्यादा पानी नहीं पीती थी, बट पोस्ट uh, मुझे पता चला कि I am going to be a mom, तो मुझे डॉक्टर ने भी इस बात समझाई कि अब आपकी बॉडी को पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इनफैक्ट अभी ही नहीं, पोस्ट डिलीवरी ऑल्सो जब आप बेबी को ब्रेस्ट मिल्क देना स्टार्ट करोगे तो अस्सी परसेंट जो ब्रेस्ट मिल्क, जो दूध होता है माँ का, वो पानी से बना होता है। इसीलिए आपकी बॉडी को पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हर टिश्यू, हर सेल आपकी बॉडी का, हर ऑर्गन आपकी बॉडी का इस टाइम पे पानी चाहता है। तो मेक श्योर कि आप दिन में दस से बारह ग्लास कम से कम पानी ज़रूर पियो। इससे ज़्यादा पी सकते हो तो इससे ज़्यादा भी पियो। पानी ठंडा मत पियो, because एकदम से आप ठंडा पानी पीते हो तो आपका गला ख़राब हो सकता है। And as a pregnant woman भी आप बहुत ज़्यादा दवाइयाँ नहीं ले सकते, तो आप नॉर्मल टेम्परेचर का पानी पियो, थोड़ा मिक्स करके पानी पियो। हर किसी को अपनी बॉडी का पता होता है, बट जितना हो सके पानी पियो। पानी आपकी बॉडी को हाइड्रेटेड रखेगा। उससे ये जो काफ़ी लोगों को नोजिया की प्रॉब्लम होती है, आप देखोगे ऑटोमेटिकली ये भी नहीं होगी। एंड बहुत ज़्यादा पानी पीने से भी क्या होता है कि बॉडी की फंक्शनिंग भी बहुत अच्छी तरह तरीके से होती है, जिससे आप बहुत ज़्यादा वेट भी नहीं गेन करते हो। तो पानी जितना हो सके आपने डेफिनेटली पीना है। सेकेंड फेवरेट ड्रिंक जो मेरी होती थी वो थी नारियल पानी, यानी कि कोकोनट वाटर। अब मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं कि मैं पहले इतना कोकोनट वाटर नहीं पीती थी डेफिनेटली, बट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी मैं वॉक बहुत करती थी। मैं मॉर्निंग में भी वॉक पे जाती थी, मैं शाम को भी वॉक में जाती थी, और मुझे भी फील होता था प्रेगनेंसी में ना बहुत जल्दी आपको सांस फूलता है, बहुत आपको पसीना आता है, कुछ लोगों को तो जनरली पसीना आता है, आपकी बॉडी भी काफ़ी गर्म रहती है because आपका ब्लड जो है वो इतना ज़्यादा यूज़ हो रहा है और आपकी बॉडी इतना ज़्यादा काम कर रही है एक छोटी सी लाइफ को बड़ा करने में throughout those nine months of pregnancy, तो आपकी बॉडी जनरली गर्म हो जाती है।
तो नारियल पानी आपकी बॉडी को कूल डाउन करने का काम करता है। ये पसीने वगैरह की वजह से जो बॉडी से सॉल्ट्स, एसेंशियल सॉल्ट निकल जाता है, उसको रिप्लेनिश करने का काम करता है, इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को मेंटेन करता है, आपके हॉर्मोन्स को एक अच्छा बूस्ट देता है। कई बार जो आप ये डिप्रेशन वगैरह फील कर रहे होते हो उसको बिल्कुल कट कर देता है। तो बहुत सारे फ़ायदे होते हैं नारियल पानी के। अपार्ट फ्रॉम that ये आपकी स्किन हेयर में बहुत अच्छा कॉन्ट्रीब्यूट करता है। ऑनेस्टली मुझे पूरी प्रेगनेंसी में कभी कोई स्किन की प्रॉब्लम नहीं हुई, कभी कोई हेयर की प्रॉब्लम नहीं हुई, जैसे मैं काफ़ी लोगों के साथ सुनती हूँ। मुझे नहीं पता कि इसका रिलेशन नारियल पानी से है नहीं, बट मुझे पता है कि मुझे थ्रू आउट नाइन मंथ्स जब मैं सुबह शाम नारियल पानी पीती थी वॉक के बाद, तो मुझे बहुत अच्छा फील होता था। और मुझे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स जो नोजिया वगैरह जो नॉर्मली आप प्रेगनेंसी से रिलेटेड सुनते हो ना कि ऐसा होता है, वो सब मुझे हुआ ही नहीं। So I don't know if it was a factor of that, but what I know is कि जो मैंने अपने डॉक्टर और अपनी रिसर्च के बेस पे किया वो डेफिनेटली मुझे हेल्प किया। तो नारियल पानी is a very very safe and very good drink to have generally also. Even बच्चों को हम कहते हैं कि नारियल पानी ज़रूर पिलाना चाहिए। मेरी थर्ड फेवरेट ड्रिंक रहती थी विटामिन सी रिच जूसेस। अब होता क्या है कि जैसे ही आप प्रेग्नेंट हो आपको पता चलता है, डॉक्टर आपको सडनली प्रिस्क्राइब कर देते हैं कि आप थ्रू आउट your pregnancy आपको आयरन और कैल्शियम के सप्लीमेंट ज़रूर लेना है। और वो इसलिए कि आपकी बॉडी को बॉडी बहुत ज़्यादा आयरन और कैल्शियम यूज़ करती है बेबी के लिए, तो आप कॉन्स्टेंटली जब बॉडी में आयरन कैल्शियम डालते रहोगे तो बॉडी उसको यूज़ करके बेबी को आगे पास ऑन करती रहती है। ग्रोथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है बच्चे की। तो अब हमारी जो डाइट है वो तो डाइट ही है, नॉर्मली डाइट है, हम कोशिश करते हैं हर चीज़ खाने की, बट आयरन बॉडी में आसानी से अब्जॉर्ब हो सके उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि बॉडी में विटामिन सी जाए। विटामिन सी आयरन की अब्जॉर्प्शन को सपोर्ट करता है। अब विटामिन सी के तो हम सप्लीमेंट्स नहीं लेते, तो बेस्ट तरीका है नेचुरली बॉडी को विटामिन सी देने का कि आप विटामिन सी रिच चीज़ें दें, और ऑरेंज जूस, मौसमी का जूस और नींबू पानी, ये तीन चीज़ें मुझे लगता है सबको पसंद आती हैं। कुछ लोग इसमें काला नमक डाल के पीते हैं, कुछ ऐसे ही पी जाते हैं, जिस तरीके से भी आप पियो, ये ऐसी तीन चीज़ें हैं जो बहुत आसानी से मिलती हैं, इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता है एंड डेफिनेटली आपको एक बूस्ट मिलेगा। आप खुद अपने एनर्जी लेवल में फ़र्क देखोगे, अपने मूड में फ़र्क देखोगे एंड अपने ऑब्वियसली पूरा जो आपका ब्लड काउंट वगैरह होता है उसमें भी डेफिनेटली फ़र्क देखोगे। तो विटामिन सी रिच जूसेस जो होते थे वो मैं डेली बेसिस पे ज़रूर पीती थी एंड वाटरमेलन जूस भी मैं बहुत पीती थी। वाटरमेलन जूस मुझे बहुत अच्छा लगता था। पॉमीग्रेनेट जूस भी मैं पीने की कोशिश करती थी because pomegranate juice में भी क्या होता है कि बहुत अच्छा आपकी बॉडी को एक ब्लड बूस्ट मिलता है। बट पॉमीग्रेनेट आप वैसे भी खा लो तो भी अच्छा है because whole fruit हमेशा बेटर रहता है। But these are the juices that you can definitely include in your diet. Fourth drink जो हमेशा से बचपन से मेरी फेवरेट रही है, तो मुझे इतना प्रॉब्लम नहीं हुआ इसको लेने में, वो है दही। मेरी डॉक्टर ने मुझे कहा था कि आप जितना हो सके दही खाओ, तो मैं क्या करती थी कि मैं ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर हर मील के बाद दही ज़रूर खाती थी। तो दही में क्या होता है, बहुत अच्छी क्वांटिटी में कैल्शियम होता है और प्रोटीन भी होता है। तो कैल्शियम बहुत अच्छी क्वांटिटी में आपकी बॉडी को मिल जाता है नेचुरल सोर्सेज में। प्लस अगर आप घर का बना हुआ दही लेते हो तो उसमें प्रोबायोटिक होता है। प्रोबायोटिक का मतलब होता है एक ऐसा गुड बैक्टीरिया जो आपके सिस्टम में जाके जो भी बैड बैक्टीरिया होता है उसको बाहर निकालता है, आपके सिस्टम को क्लीन रखता है, कूल करता है। अब होता क्या है कि प्रेगनेंसी के दौरान आप देखोगे कि काफ़ी सारे ऐसे खाने भी जो आप पहले खा पाते थे सडनली अब आप खा नहीं पाते हो, आपको डाइजेशन में प्रॉब्लम होता है। तो ऐसी चीज़ें जैसे दही जैसी चीज़ें होती हैं, ये आपके डाइजेशन के प्रॉब्लम्स को ऑटोमेटिकली सॉल्व रखता है। आपको प्रेगनेंसी में ध्यान रखना होता है कि आपको लूज मोशंस जैसी प्रॉब्लम नहीं हो, तो इसीलिए जो ठंडी ठंडी चीज़ें होती हैं जो नेचुरली बॉडी को ठंडा रखती हैं, ये आपकी बॉडी के लिए और आपके स्पेशली स्टमक के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। अगर आपको दही नहीं पसंद तो आप दही के और फॉर्म्स भी ले सकते हो, जैसे बटर मिल्क हो गया जिसे छाछ बोलते हैं, या फिर लस्सी हो गया, या फिर आप दही से स्मूदीज़ बना के ले सकते हो। जिस तरह से भी आप दही लेना चाहो, बट कोशिश करो कि दिन में एक बार आप होममेड दही ज़रूर लो। मुझे आप दही चीनी वाला दे दो, रायता दे दो, प्लेन दही दे दो, आप मुझे बस दही दे दो, मैं उसे कभी भी खा सकती हूँ। I like dahi so much. और मेरी आखिरी ड्रिंक, जिसको मैं फेवरेट नहीं बोल सकती because it's actually not so favourite, वो रही है दूध। दूध बहुत ज़रूरी होता है थ्रू आउट the pregnancy. काफ़ी जो मॉम्स होती हैं वो दूध नहीं पी पाती हैं, उनको दूध की स्मेल से ही थोड़ा नोजिया होने लग जाता है, which is a fact also. मुझे भी इतना कंफर्टेबल नहीं होता था, बट मैं उसको ऑनेस्टली मैं आपको बताऊँ, मैं उसको मेडिसिन की तरह लेती थी। रात को सोने से पहले मैं गुनगुना दूध करके छोटा सा कप जो है वो बस पी जाती थी, क्योंकि मैं दही बहुत ज़्यादा लेती थी तो इतना ज़्यादा दूध लेने की ज़रूरत नहीं थी, बट मैं उसे पी जाती थी। तो आ, होता क्या है कि मैं बचपन से मुझे आदत रही है, मैंने कभी भी प्लेन दूध नहीं पिया। मैं हमेशा बॉर्नवीटा कोई ना कोई हेल्थ ड्रिंक डाल के लेती थी। और बड़े होने के बाद मैं क्या करती थी, सुबह मेरे ब्रेकफास्ट में कोल्ड कॉफ़ी ज़रूर होती थी। बट प्रेगनेंसी के टाइम पे क्या होता है कि आपको कैफ़ीन जो है उसको अवॉइड करना होता है या जितना हो सके उसे लिमिट करना होता है। तो कोल्ड कॉफ़ी मतलब कॉफ़ी का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। तो आ, मेरे साथ ये वैसे भी होता था, अगर डॉक्टर बोल देता था अवॉइड करो तो मैं छोड़ ही देती थी चीज़ को कि अच्छा मतलब ये अगर अवॉइडेबल है प्रेगनेंसी के लिए तो रिस्की मत लो, इसको छोड़ दो। तो इसलिए मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ कि अब मैं प्लेन मिल्क कैसे पीऊँ। तो फिर मेरी डॉक्टर ने मुझे एक प्रोटीन एक्स पाउडर लिख के दिया था जो स्पेशली मॉम्स के लिए होता है। बट प्लीज़ आप मेरे जो मैं आपको नाम बता रही हूँ उससे मत जाइए, क्योंकि मेरी प्रेगनेंसी को थोड़ा सा टाइम हो चुका है। आप अपने डॉक्टर से ही लिखवाइए कि करंटली अगर आपको किसी सप्लीमेंट की ज़रूरत है तो वो क्या होना चाहिए। तो वो लिख के दिया था, तो मैं वो जब डालती थी दूध में वो थोड़ा सा मीठा कर देता था दूध को, और ऑब्वियसली मुझे पता था कि वो मेरे लिए मतलब एज अ मदर और मेरे बेबी के लिए भी सेफ़ है और ठीक है, तो वो मैं फिर ले लेती थी। बट दूध पीना is very very important, specially अगर आप दही नहीं खाते हो तो तो दूध पीना is all the more important. तब तो आपको दो बार पीना चाहिए। मुझे मॉर्निंग में दूध पीने से थोड़ा सा सिकनेस सा फील होता था कभी कभी, क्योंकि मुझे थोड़ा हैवी लगता था। और ऐसा बोला भी जाता है कि मॉर्निंग में दूध हमारी बॉडी इतना ईजिली डाइजेस्ट नहीं कर पाती है, रात को दूध पीना बेस्ट रहता है। तो मैं कोशिश करती थी कि मैं रात को ही एक कप जो है वो दूध डेफिनेटली पी के सोऊं।
तो ये आपको ज़रूर करना है। तो बस ये थी सिंपल सी पांच ड्रिंक्स जो मैंने throughout the pregnancy, guys, but trust me with it, I I hope मैं उस टाइम वीडियोस बनाती और आपको दिखा पाती, बट मैंने डेली बेसिस पे एज ए डिसिप्लिन या एज ए रूटीन, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, मैंने अपनी थ्रू आउट प्रेगनेंसी ली है। And touch wood throughout the pregnancy मुझे कभी भी कोई स्किन, कोई हेयर, uh, कोई एक्ने, कोई नोजिया, कोई मॉर्निंग सिकनेस, कोई वॉमिटिंग जैसी फीलिंग, इन सब की प्रॉब्लम्स मुझे बिल्कुल नहीं आई। इनफैक्ट डाइजेशन के भी मुझे कभी थ्रू आउट the pregnancy कोई इश्यूज़ नहीं हुए, because मुझे बहुत डर लगता था कि ये खाने से कहीं लूज मोशंस नहीं हो जाए, या अगर आपके पेट में दर्द हो रहा है तो आप सडनली फील करने लग जाते हो कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो ऐसा रिस्क अवॉइड करने के लिए ऐसी ठंडी ठंडी चीज़ें, अच्छी अच्छी चीज़ें जो सेफ़ हैं, जो बिल्कुल ईजिली मिल जाती हैं, वो मैं ज़रूर लेती थी and which really really contributed to my pregnancy. Apart from this, आप जितना हो सके uh, मतलब जो आपका मन करे वो आप डेफिनेटली लो, बट अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछो कि what is safe and what is not safe. सिर्फ जो मैं आपको बोलूँगी कि आपको बिल्कुल नहीं लेना है throughout your pregnancy, the drink that you should not take throughout your pregnancy, that's alcohol. And जो आपको अवॉइड करना है वो है कैफ़ीन। अब हमारे साथ क्या होता है, कैफ़ीन होता है चाय में, कैफ़ीन होता है आपका कॉफ़ी में, कैफ़ीन होता है ये जितने भी सोडाज हैं, पेप्सी वगैरह सब में, तो इन सब में आपको कैफ़ीन मिलता है। बेस्ट uh, होता है कि आप कैफ़ीन लो ही नहीं थ्रू आउट your pregnancy, क्योंकि कैफ़ीन ब्लड के साथ मिक्स हो जाता है। और uh, अगर आप नहीं छोड़ सकते हो तो आप अपने डॉक्टर से प्लीज़ लिखवाएं कि मैं कितना कितने स्पून दिन में ले सकती हूँ, और उसी के हिसाब से अपनी चाय कॉफ़ी पिएं। बट मेरा तो एडवाइस रहेगा that it is only nine months, बहुत सारी और चीज़ें हैं जो आप खा पी सकते हो नौ महीने में, तो जो डॉक्टर बोलता है अवॉइड करो, उसे कोशिश करो कि अवॉइड करो। I hope इस वीडियो ने आपकी मदद की होगी। मैं कोशिश करूँगी कि अपनी सारी पुरानी बुक्स खोल के अपनी जितने भी प्रेगनेंसी के एक्सपीरियंसेस थे वो भी आपके पास जल्दी से जल्दी ला सकूँ, because I know कि मेरे साथ मेरे चैनल पे काफ़ी ऐसी वुमेन भी जुड़ी हुई हैं जो मॉम बनना चाहती हैं या अभी प्रेगनेंसी फेज़ में हैं, लुक फॉरवर्ड कर रही हैं अपना मॉम फेज। तो I try कि I do do a mix of all the videos which are for babies and moms and to be moms and want to be moms also, so that we can cater to everybody's heart and request. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन ज़रूर हिट करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना एंड कमेंट करके मुझे बताना कि आपकी फेवरेट ड्रिंक करंटली क्या है।